नमस्कार दोस्तों, india ab bolega न्यूज़ चैनल में आप सभी का स्वागत है। जौनपुर के खेतासराय स्थानीय थाने में तैनात एक सिपाही ने गुरुवार की देर रात नगर स्थित अपने निवास पर विभागीय कार्रवाई से क्षुब्ध होने पर जहर खाकर आत्महत्या करने का प्रयास किया। अभी तक स्थित नाजुक होने से उसे बीएचयू ट्रामा सेंटर रेफर कर दिया गया है, जहां अब उसकी स्थिति सामान्य बताई जा रही है। उक्त थाने पर तैनात सिपाही 30 वर्षीय उमेश यादव फैजाबाद जनपद के महाराजगंज थाना के माया बाजार का निवासी है, जो छुट्टी लेकर घर गया था, जहां एक माह अतिरिक्त बगैर छुट्टी के व्यतीत किया था। वापस लौटने पर उसे गैरहाजिर कर उसकी रवानगी पुलिस लाइन के लिए कर दी गई थी। विभाग की इस कार्रवाई से उक्त सिपाही काफी व्यथित हो गया और जहर खाकर आत्महत्या करने का प्रयास किया। ऐसे में जब उसकी हालत बिगड़ गई तो उसके सिपाही साथियों ने उसे नगर के एक निजी हॉस्पिटल में ले गए, जहां स्थित नाजुक देख चिकित्सकों ने उसे जिला चिकित्सालय रेफर कर दिया। वहां से बेहतर इलाज के लिए बीएचयू वाराणसी भेज दिया गया। यहां पर जहर खाने की पुष्टि डॉक्टरों ने किया। फिलहाल वहां स्थित सुधार बताया जा रहा है। इस संबंध में थानाध्यक्ष श्री प्रकाश राय ने कहा कि उसने अपने नगर के एक प्राइवेट रूम में जहर किन्हीं कारणों से खाया था, अब स्थिति ठीक है।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबाइएगा।